हाई आपको यह जानना होगा कि साड़ी हलकी है या भारी तो मेरी साड़ी आपे काफी जादा हलकी है तो इसलिए मैं इसको तक करने के लिए नीचे की तरफ उतनी ही लेंथ रख रही हूं जितने में मेरे पैरों की जो उंगलिया है वो केवल हाइड हो जाए अब इसके बाद इसको टाइटली घुमाते वे हमें इसको बेसी क्राउन को कम्प्लीट करना है और फिर चले जाना है साड़ी की एंड पे साड़ी के एंड को भी हमें घुमा कर सामने की तरफ लाना है और अब हम अरेंज करेंगे अपनी पल्लू को तो ऐसी पतली बार्डर वाली साडियों म पल्लू अरेंज करना बहुत आसान होता है इसमें केवल आपको अपनी बार्डर को दोनों ही तरफ से रफली अरेंज कर लीजे और एक हाथ में पकड़कर आप इसको उचा उठा दीजे नीचे की तरफ जो फैब्रिक आपको दिख रही है इसमें जो भी पतले-पतले से क्र पलीट्स नहीं नजर आती हैं तो फिर आप अपनी उंगलियों को इतना ही फैलाइए जितना में आपकी बार्डर की जो चोड़ाई है बस उतनी ही फैब्रिक अरेंज हो और फिर उसको आप उतनी बार्डर के साथ पकड़ते चलिए यहां पर देखे कितने परफेक्ली प्ल को अच्छे से कवर करेगी या नहीं तो आगे मैं आपको ऐसी पिनिंग ट्रिक बताने वाली हूं जिससे कि आपकी यह कंफ्यूजन भी सॉल्व हो जाएगी चलिए यहां पर आप लेंद देख लीजे बिल्कुल नीज से नीचे तक है मेरी अब इसके बार देखे इस कंधे की प्लीट को हम कहां लगाएंगे बिल्कुल अपनी स्लीव के एंड पर लगाएंगे हम जैसे कि यहां पर आप देख सकते हूं बिल्कुल एंड पर मैं लगा रही हूं यहां पर मैं ब्लाउस के नेक को नहीं देख रही हूं कि मुझे ब्लाउस के बिल्कुल नेक पर लगा आपकी फैलेगी और आपके नेक के ऊपर जादा चड़ेगी भी नहीं अब ये फैबरिक हम पीछे की साइट से घुमा कर सामने की तरफ पकड़ लेंगे अब हम बनाएंगे अपनी सेंटर प्लीट सेंटर प्लीट बनाने के लिए राइट की तरफ से थोड़ा सा कपड़ा हम और फिर कुछ इस तरीके से चौड़ी-चौड़ी प्लीट हम अरेंज करेंगे देखे ऐसी प्रिंट वाली जो साड़ियां है वो आपको स्लीम लुक देने में भी हिल्प करती है तो अगर आप पहले से काफी जादा पतले दुबले हो तो ये साड़ी मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगी लेकिन हां अगर आप हिल्दी हो तो फिर आप ऐसी साड़ियां जरूर पहनिए अब सामने की तरफ मैंने लेफ्ट की तरफ भी थोड़ा सा कपड़ा छोड़ दिया है और अब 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 जब सभी प्लीट्स आप गैदा कर लेते हो तो राइट की जो हमने फ तक कर दीजे अपनी ठीक बेली बटन के पास अब आपको जो राइट की फोर्स प्लीट है उसके फैब्रिक को टक नहीं करना है और अब लेफ्ट वाले जो हमने फैब्रिक छोड़ा था उसको हम प्लीट के अंदर से राइट की तरफ इस तरीके से बाहर निकालेंगे जब आपको यह देखना है कि आपकी कमर के पास जो फिटिंग हो आ रही है वह सही है या नहीं जादा भी इसको नहीं करना है पहले तो आपको कपड़े को बाहर निकालना है और जब आपको लगे कि वह पफेक्ली फिट हो गई है तो फिर आप उसको ट्विस्ट करना शुरू की तुछ कि ट्विस्ट करते ही आपको पतले-पतली सी प्ली ख कमर के पास बनते दिखेंगे तो आप उसको शेधं कर दीजे और फिर अपने जो ट्विस्ट करके फैबरिक बनाया है उसमें आप ऐस छोटा सा नोड्व बना दीजिए अब हम सेंटर प्लीट और अपने कमर के पास वाली फैब्रिक को पकड़ कर सामने की तरफ एक सेफ्टे पिन लगा देंगे यह सेफ्टे पिन आपकी पूरी ड्रेपिंग को काफी लॉंग टाइम तक संभाले रखेगा और अब हम साइड वाली प्लीट्स को उनकी जगा पे ले आएंगे तो यहां तक आपकी ड्रेपिंग कमप्लीट हो चुकी है अब मान लीजे आपको ऐसी पत्ती बॉर्डर में फ्रंट फ्लैट पल्लू स्टाइल पसंद है तो इसी में हम आगी की तरफ स्टेप को बढ़ाते वे केवल ये वाली बॉर्डर को बिल्कुल स्ट्रेट ऐसे पकड़ते हुए बिल्कुल कॉर्णर तक ले जाएंगे ताकि ह हमारी जो लेफ्ट साइड की बर्स्ट है वो भी अच्छे से कवर रहे और फिर बच्ची हुई जितनी भी प्लीट्स है उनको ठीक उसी जगह पे एक साथ पकड़ते वे हम एक पिन लगा देंगे तो यहां पे प्लीट्स हम उतनी ही पकड़ेंगे जैसे की हमने इसको अरें प्लाउस के अंदर से पिन लगेगी नहीं तो हम केवल यह उपर वाली बॉर्टर को उठाकर ठीक यहां पे पिन लगा देंगे यह पिन सेक्यूर होते ही आपको सामने की तरफ से काफी परफेक्ट फिनिशिंग मिलेगी और ऐसी अगर पतली बॉर्टर वाली आप साड़ी पहन रहे हो तो यह स्टाइल में आप लोग को हाईली रेकमेंड करूंगी तो देखे यह रही हमारी फाइनल लुक और लेट की साइट से भी आप देख सकते हो हमारी बस्ट कितनी पॉफेक्टली कवर है आप आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेलफुल रही होगी मैं मिलते हूँ अपनी अगली नेक्स्ट वीडियो में सबाई